असलाम अलेकुम मैं हूँ सहीदा और आप देख रहे हैं सहीदा इन दे किचन यूट्यूब चैनल मैं दूआ करती हूँ अपने तमाम वीवर्स के लिए हुश्वाबाद रहें आमीन सुमा आमीन आज मैं अपनी चैनल पर जो रेसापी सीखाने जा रहे हूँ वह है चिकन मंचूरियन वैसे तो बहुत से चैनल्स पर चिकन मंचूरियन की रेसिपी सिखाई गई है माशाल्लह बाथ अच्छी होती है मैंने भी कौशिश किये बिल्कुल restaurant style में बनाने की आप भी try करके देखें इन्शाला बहुत अच्छी वनेगी इस recipe को आप भी try करिएगा क्योंकि यह recipe बहुत अच्छी वनी थी और भी भहुत कुछ सिखाने वाली हूँ मैं अपने चैनल पर आपको तो चलें चलते हैं किचन की तरफ Chicken Manchurian with Fried Rice Chicken Half kg अंडा एक अदद नमक हस्भी जरूरत Black pepper, white pepper 1 tablespoon Soya sauce 2 tablespoon Sirka 1 tablespoon Kutti हुई लाल मिर्च 1 tablespoon तमाम इंग्रीडियन को अच्छी तरह mix कर लें अब शामिल करेंगे Kutava lesson 1 tablespoon और ऄंग्रीडिऊ पलड़ी तरहए वेसं निवयाज़ें अबरें, चैनल अइंगे क्रॉस्टी शल्यजयवें दूरत चाबिशों ब 5 ती माशलया दाने चम्सी हे जरूबी आपिया को निदा निदीः ताने पृशनétais वाल कमालों खुग सुएंको मैदा चार खाने की चम्मच कॉन फ्लार दो खाने की चम्मच तमाम इंग्रीडियन को अच्छी तरह मेक्स कर लें और आधे घंटे के लिए फ्रिज में रखते हैं जब ऑईल अच्छी तरह गरम हो जाए तमाम मेरीनेट की हुई चिकन को अच्छी तरह फ्राई कर लें जब अच्छी तरह गोल्डन ब्राउन कलर हो जाए तो निकाल लें यह देखें इस तरह का कलर हो जाए तो चिकन को एक प्लेट में निकाल लें झाल रखते हैं झाल झाल तमाम चिकन को हमने फ्राई कर लिया चिकन मंचूरिन बनाने के लिए सौस राड़ी करते हैं दो खाने के चमच ओईल लेकर उसे हलका सा गरम कर ले दो से तीन अदद लेसन के जवे लेकर उसको बारी कट कर ले और ओईल में लाइट ब्राउन कर ले अब शामिल करेंगे एक खाने का चमच सोया सौस एक खाने का चमच सिरका अब शामिल करेंगे हम एक प्याली कैचप वन टेबल स्पून ब्लैक पैपर वाइट पैपर हस्बे जरूरत नमाग और आधी प्याली शामिल करेंगे चिली गार्लिक सॉस वन टेबल स्पून शामिल करेंगे रैट चिली पाउडर तमाम इंग्रीडियन को अच्छी तरह मेक्स कर ले एक अदर शिम्ला मिर्च क्यूब में काटकर शामिल करें जब सॉस को थोड़ी दिर पका लें तो एक गिलास पानी शामिल करके इसको अच्छी से मिक्स करके कवर कर दें और एक दो मिनट पका लें एक से दो मिनट पकाने के बाद हम कॉन फलाड शामिल करेंगे एक खाने का चमच हमने कॉन फलाड लिया है थोड़ा सा पानी लेकर उसको घोल के जो हमने सॉस रैडी कर रूदेंगे ने पकाने के अदर शामिल करेंगे कि उसमें हम शामिल कर देंगे ताकि हमारा सॉस ठिक हो जाए कि सॉस को एक दो मिनट पकाने के बाद फ्राइ की हुई चिकन शामिल कर दें अच्छे से मिक्स करें और कवर कर दें चिकन मंचुरियन रेडी है ग्रीन अनियन से गार्डिश करें और सर्फ करें चिकन मंचुरियन विद फ्राइड राइस रेडी है सर्फ के लिए आप भी बनाएं इंशाला बहुत अच्छा बनेगा कर दो कैसी लगी आपको हमारी रेसिपी अगर पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें लाइक और शेयर कर दें क्योंकि मैं भी चाहती हूं कि मेरा चैनल ग्रो करें और आप लोग मेरी रेसिपी को इस तरह वाच करें और जुड़े रहें मेरे चैनल के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज कर दो